हेलो स्टूडेंट्स, देखिए My Heaven जो पोएम है मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ और इसमें दो स्टेंजाज हैं, लेकिन यही जो एक स्टेंजा मैं इसमें करा रही हूँ आपको वही बहुत इंपॉर्टेंट है। इस वजह से मैंने केवल इसी का एक्सप्लेनेशन आपको दिया है। पोएम पढ़ चुके हैं, वरना लास्ट वीडियो देख लीजिए आप जो इसकी दे रखी थी मैंने पोएम। ये Rabindranath Tagore ने जो दी है, where tireless striving stretches its arm towards perfection, where the clear stream of reason has not lost its way into the dreary desert sand of dead habits, where the mind is led forward by thee into ever widening thought and action, into that heaven of freedom, my father, let me, let my country awake. Word by word पढ़ना है तो आप जो इसकी पोएम मैंने पढ़ा रखी है उसे पढ़ लीजिए। और बाकी इसमें यही आपको दे रखा है कि जहाँ पर हम पूर्णता की ओर बढ़ें, जहाँ पर बेकार के रीति रिवाज ना हो, हमारे विचार खुले हों, ठीक है, इस तरह से स्वतंत्रता के स्वर्ग में मेरे पिता, मेरे पिता कौन? ईश्वर, मेरे देश को जागृत कर दो। चलिए रेफरेंस देखते हैं इसका। यहाँ फुल स्टॉप लगने से रह गया, लगा लेना। देखिए क्या कहना है, these lines have been taken from the poem My Heaven composed by Rabindranath Tagore. ये पंक्तियाँ My Heaven नामक कविता से ली गई हैं जिसे Rabindranath Tagore ने कंपोज किया है, यानी रचित किया है या लिखा है। टैगोर के बाद फुल स्टॉप आप लगा लीजिए। कॉन्टेक्स्ट देखिए, टी ए एक्स टी, बच्चों यहाँ पर भी एक्स लिखने को रह गया है तो वो एक्स लिख लेना आप, कभी-कभी हो जाता है, अ, राइटिंग मिस्टेक, इसलिए। तो देखिए this poem is an extract, extract होता है उद्धरण या लिया गया भाग, from the famous work of Tagore. ये कविता टैगोर के प्रसिद्ध वर्क से लिया गया उद्धरण है या भाग है। और इस प्रसिद्ध वर्क कौन सा है? नेम्ड गीतांजलि। क्या नाम है उसका? गीतांजलि। अब यहाँ फुल स्टॉप लगाइए, आई, आई इधर कैपिटल बनाइए। इन दिस पोएम, इस कविता में the poet expresses his lofty concept of freedom. इस कविता में कवि जो है अपना एक लॉफ्टी होता है बुलंद, स्वतंत्रता की एक बुलंद और कॉन्सेप्ट होता है अवधारणा। इस कविता में कवि अपनी स्वतंत्रता की बुलंद भावना की अवधारणा को एक्सप्रेस करता है, मतलब व्यक्त करता है। He wants freedom in every walk of life, social और स्पिरिचुअल। सोशल होता है सामाजिक, स्पिरिचुअल होता है आध्यात्मिक। वह जीवन के हर कदम पर, चाहे वो सामाजिक हो या फिर आध्यात्मिक हो, स्वतंत्रता चाहता है। कौन चाहता है? कवि।
इन दिस स्टेंजा इस स्टेंजा में the poet presents the vision of the country अपने देश का एक विजन यानी दृष्टि देता है, यानी ओवरव्यू देता है। It would have all the heavenly quality इसमें सारी हेवनली क्वालिटीज़ होनी चाहिए मतलब इसमें सारे ए, कौन से गुण हों? जो स्वर्गीय गुण हेवनली होता है स्वर्गीय। The poet personifies striving poet यानी कवि जो है पर्सनिफाइज करता है स्ट्राइविंग मतलब संघर्ष को, संघर्ष का प्रतिरूप प्रदान करता है। It would stretch its arm towards perfect perfection perfection होता है पूर्णता। और वो चाहता है कि ये जो है हमारा देश हमारा देश क्या होता है? हमारे देशवासी। हमारे देशवासी पूर्णता की ओर अपने बाहों को फैलाएँ मतलब क्या? काम करें। इन अदर वर्ड दूसरे शब्दों में the countryman will make tireless effort to become perfect और दूसरे शब्दों में हम कहें तो क्या कहना चाह रहे हैं? कंट्री मैन देश के व्यक्ति will make tireless effort tireless effort हो गया, बिना थके प्रयास करें टू बिकम परफेक्ट पूर्ण होने के लिए। द रीज़न अब रीज़न क्या? तर्क, जो सही तर्क होता है। Is compare to the stream of clear water अब जो है, जो जो व्यक्ति सही तर्क देते हैं, उसकी तुलना की गई है कंपेयर की गई है। किससे की गई है? स्पष्ट पानी की स्पष्ट धारा से, यानी साफ़ पानी की स्पष्ट धारा से। इग्नोरेंस क्या होता है? किसी चीज़ को अनदेखा करना। इग्नोरेंस क्या हो गया? किसी चीज़ को अनदेखा करना। डेड हैबिट यानी बुरी आदतें एंड सुपरस्टिशंस और क्या अंधविश्वास। Are compare to dry desert इन्हें क्या सूखे रेगिस्तान से इनकी तुलना की गई है। The river of reason would not lose itself और क्या दे रहे हैं ये? द रिवर ऑफ़ रीजन जो तर्क की नदी है would not be itself in the desert of ignorance ठीक है? उसे जो है, जो अनदेखेपन का जो डेजर्ट है, यानी रेगिस्तान है, ठीक है? उसे क्या है? इस तरह से लूज नहीं करना है। कैसे? यानी कोई भी चीज़ अगर गलत है तो ऐसा नहीं है कि हम उसे गलत ही करते रहें। घरेलू दीवारों में लटके रहें। घरेलू दीवारें वो होती हैं, वो दीवारें जो हम छोटी छोटी ऊंच नीच, जाति पाति, धर्म, इन सब के लिए बनाए होते हैं, उन्हें वो क्या कहलाती हैं? घरेलू दीवारें। मतलब एक ही एक ही देश में रह के हम एक ही सब कुछ होते हुए भी एक दूसरे से भेदभाव करें, गलत सोचें तो वो सब क्या है? इस तरह की चीज़ों को हमें क्या करना है? इस तरह की चीज़ों को हमें नोटिस करना है और फिर उन्हें दूर करना है।
God will always lead the mind forward ईश्वर हम, हमेशा ही हमारे दिमाग को आगे ले जाएँगे। The countryman will have wide and open thoughts और जो देशवासी हैं, वो क्या करेंगे? उनका जो है वाइड होता है, बड़ा और खुले विचार होंगे। इन देशवासियों के विचार संकीर्ण नहीं होंगे, खुले होंगे। They will put these thoughts into action as well और वो ऐसा नहीं है केवल बातें बातें मारेंगे, यानी विचार ही देंगे। वो इन्हें एक्शन में भी लाएँगे, यानी आगे भी बढ़ाएँगे। The poet praise God कवि ईश्वर से प्रार्थना करता है to make the country such a heaven कि इस देश को एक स्वर्ग बना दें। The countrymen are lots are lost in sleep of ignorance और जो हमारे कंट्री मैन हैं, यानी देशवासी हैं, वो अंधकार की नींद में सो गए हैं। When they get up और जब वे उठेंगे, ठीक है? फ्रॉम their sleep अपनी नींद से, और जब वे अपनी नींद से उठेंगे they will find themselves in that heavenly country तो वो अपने आप को उस स्वर्गीय देश में पाएँगे। यानी इसमें हमारा कवि ईश्वर से प्रार्थना करता है कि हे ईश्वर, आप जो है हमारे देश को स्वर्ग बना दें। और स्वर्ग कैसे बना दें? हमारे देश के लोगों की मानसिकता को सही करते हुए। I hope you understand. अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप पूछ लें।